देश में रूल अफ ला नहीं है, रूल अफ जुगाड है, रूल अफ गुंडागर्दी। आज जो चल रहा है देश में, वो लोक तंतर के नाम पे राज तंतर चल रहा है। हालात देश की प्री इंडिपेंडन्स से भी ज़्यादा बुरी बना देंगे। लोगों की बोलने की आजादी, सक्के आदार पे लोगों को पकड़ना, इंवस्टिगेशन के भाने लोगों को जेल में रखना और एक तरह से जुडिशरी को नपुनसक बनाना, ड्राना, दमकाना ताकि लोगों की जमानत ही ना हो पाए। राज तंतर लोग तंतर के नाम पे एक तरह से खर्पतवार की तरह इस देश में जनम ले चुका है, खर्पतवार को नश्ट करना पड़ेगा। जिस तरह से मोदी जी, मोदी जी की सारकार चल रही है, उस पर क्या राज तंतर है या लोग तंतर है या लोग तंतर है कि लोग तंतर के नाम पे राज तंतर है, चल रहा है देश में, लोग तंतर में सब की भागिदारी होती है। लोग तंतर में ट्रांस्पिरंसी होती है, पारदर्शिता होती है, लोग तंतर में कोई फैंसला थोपा नहीं जाता, लोग तंतर में सब की सुनी जाती है और सबसे ज़्यादा जो आलोचना और विरोध की भासा है उनको पहले सुना जाता है और उसमें से अच्छी बाते ली जाती हैं सहर सविकार किया जाता है विरोध और राज तंतर में आवाजे दबाई जाती हैं लोगों को मारा जाता है मरवाय जाता है सबूत मिटाई जाते हैं और राज कायम रखने के लिए सत्ता कायम रखने के लिए सारे अत्कंडे किये जाते हैं पैसा अपराद भै और लालत सब कुछ दिया जाता है इसलिए आज जो चल रहा है देश में वो लोक तंत्र के नाम पे राज तंत्र चल रहा है जिसको हम 47 सुविधान से लागू होने पे जिसको जुते मार चुका था लोग दफन कर चुके थे वो राज तंत्र लोक तंत्र के नाम पे एक तरह से खर्पतवार की तरह इस देश में जनम ले चुका है खर्पतवार को नश्ट करना पड़ेगा ऐसे में सर लोग कहते हैं कि राज तंत्र किसी एक से ही परिभासित कर देते लेकिन ऐसा नहीं है राज तंत्र में कुछ मंत्रियों द्वारा फैशला दिया जाता है जैसे मोदी जी जब तीन ने कानून पास करते हैं और एक जुलाई से वो लागू भी हो जाएगा देश मे तो ऐसे में जो जनता है वो तरस्त हो जाएगी तो इस कानून से कैसे जनता बचे इस पर आप बताएए देखो इस से पे तो जनता या जो लोग हैं सामाजिक संख्थन हैं एक्टिविस्ट लोग हैं वकील लोग हैं वो जहां भी हैं हर एक आदमी अपने हैं इस डिया में तसी लेवल पे, ब्लोक लेवल पे बीडियो है, ब्लोक ओफीसर हैं, डिस्टिक लेवल पे डिप्टी कमिशनर हैं, और कहीं डिस्टिक के ओपर जो कमिशनर हैं, राज्य पाल हैं, यानि गवर्नर हैं, मुख्य मंतरी हैं, सब के जे राष्टपती हैं, राष्टपती के नाम ग्यापन सब जगह से भेजे जाएं और सरकार को आगा कराया जाए वी आर नोट रेडी टू एक्सेप्ट दीज नॉन सेंसिज क्रिमिनल लोज इन इंडिया विकोज ये हालात देश की प्री इंडिपेंडन्स से भी जादा बुरी बना देंगे लोगों की बॉलने की आजादी सक्के आदार पे लोगों को पकड़ना इन्वेस्टिकेशन के बहाने लोगों को जेल में रखना और एक तरह से जुडिशिरी को नपुनसक बनाना ड्राना दमकाना ताकि लोगों की जमानत ही न हो पाए इबाम आदमी तो डिश्टिक कोर्ट में जिला अदालत में जिसकी जमानत कैंसल हो गई या वो नहीं दे पाए क्योंकि हाई कोर्ट ही जमानत नहीं दे रही आज के दिन उनको भी नेस्टान बूद, उनको कैंसल, उनको इलेगल घौषित करने में भी पिछड रही है। उसमें एक तरह से फेल हुई है देश की सुप्रीम कोट, ऐसे हालात जब देश के हों तो देश के लोग ही सुप्रीम कोट हैं, देश के लोग ही राष्टपती हैं, देश के लोग ही सरकार हैं, इसलिए सपष्ट बाहसा में आज की सरकार को ये लिखत के लेटर देना चाहिए कि we are against these type of nonsense bills, acts, कानून और क्योंकि ये चोरी चकारी से पास किये गए हैं, लोग तंतर में full discussion, debate सबकी भागीदारी से कानून पास होते हैं, कानून पास किरने के लिए संख्या जब जूर होती है संख्या का, जब मैतो है, जब debate पूरी हो, discussion पूरा हो, हर point पे मंतन हो, सबको सम में दिया जाए, और एक एक बात हर MP की लिखी जाए, debate में किसने क्या कार, किसने क्या नहीं कहा, तब जाके कानून पास होते हैं, तो हजारों लाखों गंटे देश के वकीलों के, लिटिगेंट्स के और कोर्ट के जज़ों के बरबाद होने से बच जाते हैं, जल्दी में क कानून कोर्ट में जाके दोबारा इंटर्पेटेशन होती है, सालों साल तक देश के लोग उल्जह रहते हैं, मुकदम में परिभासा कलियर नहीं होती, कानून की भासा क्या हो, कलियर नहीं होती, इसलिए पूरे देश की बरबादी है, करोडों करोडों घंटे की बरबाद और देश का बेड़ा गरक हो जाएगा इस तरह देश उलजा रहेगा देश के मुकदमे भाईचारे से निप्टाने की जूर्थ है नयालों का काम देश में फैंसले सुनाना नहीं है नयालों का काम नयाय की स्तापना है और नयाय की स्तापना जब सुनिश्चित होती है जब ल रूल औफ लो नहीं कहा जाता रूल ओफ जंगल कहा जाता है रूल ऊफ लो का मतलब यह देस में भाई चारा थ्ट इसलिए को भी देखना होगा हाई कोड करनीहُंचे को oikeut ko b klima को पहल करनी क्या लग रहा है कि जो 18 में लोकसभा का जो कामकाज है वो शुरू हो चुका है 24 तारिक से लोकसभा सत्र भी स्टार्ट होने वाले हैं 24 और 25 को जितने भी सांसद हैं उनको सपतगर्ध कराया जाएगा और 26 तारिक को स्पीकर पर की चुनाओ होगा ऐसे में जब चुनाओ हो ज मामला है देश का और अब उमीद भी है जो लगता है देश के में जो अंडर करंट है इन कानूनों के खिलाप यह सामने आएगा और यह कानून वापिस लेने पड़ेंगे रद्धी की टौकरी में फैंकने वाले कानून है इनकी कोई जूर्त नहीं है दोबारा इनको पास भ पर देश की जूर्त है और सिर्फ जूर्त उस बात की जहां पे लोग पुलिस स्टेट ना बन पाई पुलिस को अन्नेसेसरी पावर नहीं दी जाए मैं पुलिस को गलत नहीं बता रहे हैं आपे मैं यह कह रहा हूँ पुलिस को कंट्रोल करने वाले जो लोग है पुलिटिकल एक्जिक्यूटि नेता वेता मंत्री संत्री यह सारे के सारे बदमासी से उनको अपना बंदर बना लेते हैं जैसे मदारी का बंदर है और उनको कैप्चेर कर लेते हैं उनको बंदवा मज़़ू वो करेंगे जो हमारी मर्जी ऐसे आदमी को पकड़ो ऐसे डिल करो ऐसे विरोध करो जमानत का तो यह सारा खेल देश में चल रहा है क्या लग रहा है सर कि जिस्ता से यह तीनों जो कानून है नहीं कानून इसके लिए स्रिफ जनता को रूट पर आना चाहिए अग्यापन देन कानून झालना चाहिए dm hdm को कि जो जनता के तो्वारा प्रतिनिदि चुनकर शंसत भोशन में आता है उनको भी इस पर चर्चा करने या उन्हीं को करने है पहले work to jump इंडिया के अनगा सभे जहें इन टोकरिंगे और फिकना चाहिए क्यों कि जनता की क्या मर्जी है उनको पता होना चीए मैं तो कहता हूँ ज्यादा तर जो M.P.A. भी भी बने हैं मैजोर्टी का मैं कहा रहा हूँ इनको ABC का नहीं पता सुविधान की ज्यादा इनको ग्यान ही नहीं कोई पॉलिटिकल पार्टी में ऐसा प्रोग्राम नहीं कोई आज तक सुधार नहीं हो आए लक्षन कमिशन इन बातों पे तो कामी नहीं करता इस देश में कि जितने भी तुमारे वरकर हैं दिखाना पड़ेगा तुमारे को ट्रेनिंग देनी पड़ेगी सुविधान के बारे में उनको सब कुछ बताना पड़ेगा इस देश के बारे में उनकी ट्रेनिंग इतनी होनी चाहिए कि टिकट मिलने से पहले उसको देश का पूरा पता हो सुविधान का पूरा पता हो ताकि वो एक अच्छा जनपृतिन सा भी तो पार्टीय बनाए तो इसलिए थी ये पार्ट पैसे का खेला बेला हो गया इनको ग्यान का कोई वो नहीं है इसलिए और नाइक चरित्र नहीं होने के कारण नहीं व्योस्ता नहीं हो पारी है तो इसमें हमारे साथ सुप्रीम कोड के सिनियर रोकेट बलाज मलिक जी हमा मुद्दों पर इन्होंने प्रकाश डाली तो इस बात चीत पर आपकी क्या रहा है मैं कमेंटर बाक्स में जरूर बताएं सुक्री